और वहीं दूसरी तरफ BJP द्वारा आयोजित हल्ला बोल कार्यक्रम के दौरान प्रशासन द्वारा किए गए लाठीचार्ज के विरोध में आज BJP राज्य भर में काला दिवस मनाएगी और हेमंत सरकार का पुतला दहन भी करेगी। BJP ने आरोप लगाया है कि शांतिपूर्ण सचिवालय घेराव कार्यक्रम से घबराकर हेमंत सोरेन के इशारे पर प्रशासन ने पार्टी कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज किया और आंसू गैस के गोले भी छोड़े, जिससे कुछ कार्यकर्ता घायल हुए हैं। BJP ने कहा BJP ने कहा है कि हेमंत सरकार का भी इतिहास तानाशाही अत्याचारी सरकार के तौर पर लिखा जाएगा। तो आपको बता दें कि बीते कल पूरे BJP के नेता, मंत्री और कार्यकर्ताओं की तरफ से झारखंड सचिवालय का घेराव करना था और बता दें कि इस दौरान स्थिति इतनी ज्यादा अनियंत्रित हो गई कि प्रशासन को ये अनुमति दी गई कि वो लाठीचार्ज करे और लाठीचार्ज जब कार्यकर्ताओं पर की गई तो कई कार्यकर्ता बुरी तरीके से जख्मी हो गए, लहूलुहान हो गए। वहीं दूसरी तरफ कार्यकर्ताओं ने भी पुलिस प्रशासन पर पथराव किया था। एक तरफ जहां प्रशासन कार्यकर्ताओं को सचिवालय तक जाने से रोक रही थी, तो वहीं दूसरी तरफ कार्यकर्ताओं का भी कहना था कि हम अपना हल्ला बोल जारी रखेंगे और झारखंड सचिवालय तक पहुंच के ही रहेंगे। और अब आज की अगर बात करें तो इस लाठीचार्ज के विरोध में आज BJP काला दिवस मनाएगी, हेमंत सरकार के खिलाफ अपना रोष जाहिर करेगी, हेमंत सोरेन का पुतला दहन करेगी। BJP ने आरोप लगाया है कि शांतिपूर्ण सचिवालय घेराव कार्यक्रम से घबराकर हेमंत सोरेन के इशारे पर यह सब कुछ किया गया है। प्रशासन ने पार्टी कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज किया और आंसू गैस के गोले भी छोड़े गए। आपको बता दें, तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से बीते कल वाटर कैनल के जरिए कार्यकर्ताओं को रोके जाने का प्रयास किया जा रहा था। आपको बता दें कि तीन लेयर की सिक्योरिटी दी गई थी प्रशासन के द्वारा और धीरे धीरे करके कार्यकर्ताओं ने बैरिकेडिंग तोड़कर वो आगे बढ़ते चले गए और बाद में जब स्थिति अनियंत्रित हो गई तब मजबूरन प्रशासन को लाठीचार्ज करना पड़ा। वहीं ऐन वक्त पे रैफ की टीम भी मोर्चा संभाले मौके पर पहुंच गई और इस पूरे कार्यक्रम को लेके और लाठीचार्ज की घटना को लेकर BJP में रोष है। उनका कहना है कि ये जो लाठीचार्ज की गई थी वो हेमंत सोरेन के इशारे पर की गई थी। और अगर बात करें तो BJP ये भी कह रही है कि हेमंत सरकार का भी इतिहास तानाशाही है, वो अत्याचारी है और अत्याचारी सरकार के तौर पर ही इनका नाम लिखा जाएगा।
और इस पूरे खबर पर सहयोगी मोइजुद्दीन हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। मोइजुद्दीन, आज BJP द्वारा काला दिवस मनाया जाएगा और कारण यही है कि कल उन पर जो लाठीचार्ज की गई थी उसे लेकर तमाम BJP के कार्यकर्ताओं में रोष है। क्या कुछ जानकारी है आपके पास?
बिल्कुल, देखिए, जिस तरह से कल भाजपा भारतीय जनता पार्टी द्वारा झारखंड सचिवालय का घेराव किया गया, ये घेराव सीधे तौर पर झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार की नीतियों के खिलाफ लोगों ने सचिवालय घेराव किया और इसमें भाजपा के कार्यकर्ताओं में एक भारी रोष देखने को मिला। वहां जैसे ही ये प्रभात तारा मैदान से सचिवालय घेराव के लिए निकले, वहां बैरिकेडिंग लगा दी गई। बैरिकेडिंग के बाद वहां पर हल्की नोकझोंक की स्थिति हो गई और फिर उस बैरिकेडिंग को तोड़ते हुए भाजपा के कार्यकर्ता जो आगे बढ़े, इसके बाद पुलिस ने लाठीचार्ज किया, बल का प्रयोग किया, इसके साथ ही आंसू गैस छोड़े गए, वाटर कैनन छोड़े गए, जिससे कई लोग चोटिल हुए। भाजपा कार्यकर्ताओं में चोटिल होने के बाद रोष है, विरोध है और इसी के विरोध में आज भाजपा के लोगों ने काला दिवस मनाने का निर्णय लिया है। इसे लेकर पूरे झारखंड राज्य में भाजपा आज काला दिवस मनाएगा। खास करके हेमंत सरकार के विरुद्ध आज का ये काला दिवस आयोजित की गई है।
क्या जानकारी मिल रही है मोइजुद्दीन, इस दौरान क्या कुछ किया जाएगा, क्या कुछ कदम उठाए जाएंगे BJP द्वारा?
द्वारा आज के दिन पूरे झारखंड राज्य में जो भी कार्यक्रम होंगे वहां पर हो सकता है कि ये लोग सांकेतिक रूप से काला बिल्ला लगा कर भी काम करेंगे। इनके जो वस्त्र हैं उन पर काला बिल्ला लगा हुआ होगा और ख़ास करके इस पर जो भी कार्यक्रम होगा, जो भी तमाम चीज़ें होंगे, यानी किसी भी तरह से जो भी आयोजित कार्यक्रम होंगे उनमें काला दिवस का एक अलग झलक देखने को मिलेगा।
कार्यक्रम की शुरुआत कब से होगी मोइजुद्दीन, और क्या लगता है कौन कौन से बड़े चेहरे इस कार्यक्रम में शामिल होंगे?
देखिए, बड़े चेहरों में अगर बात करें तो भाजपा के बाबूलाल मरांडी हैं, दीपक प्रकाश है, प्रदेश अध्यक्ष है, ढुल्लू महतो है और तमाम जो अधिकारियों से पदाधिकारियों से लेकर कार्यकर्ता है, यानी करीब करीब एक लाख से अधिक जो भाजपा के कार्यकर्ता है, ये तमाम इस मुहिम में शामिल है कि आज काला दिवस मनाया जाना है। और इसकी घोषणा कल ही कर दी गई थी, भाजपा के लोगों ने कर दिया गया था कि जिस तरह से हेमंत सरकार में पुलिसिया कार्रवाई की गई है, वाटर कैनन भी किया गया है, क्योंकि अभिव्यक्ति की आज़ादी है, हर कोई अपना विरोध दर्ज करा सकता है, लेकिन हेमंत सरकार में जिस तरह से इनके साथ जो जो किया गया, जो बर्ताव किया गया, लाठीचार्ज की गई, बल का प्रयोग किया गया, यहाँ तक कि वाटर कैनन और आंसू गैस छोड़े गए, कई लोग चोटिल हुए, भाग दौड़ की स्थिति हो गई। तो इन तमाम चीज़ों को लेके भ्रष्टाचार के खिलाफ और कह सकते हैं हेमंत सरकार के इस नीति के खिलाफ लोग जो है वो आज काला दिवस मनाएंगे और इसके लिए घोषणा कर दी गई थी कि सुबह सवेरे से ही ये प्रभाव में रहेगा और हम लोग जो है हेमंत सरकार के खिलाफ काला दिवस मनाएंगे।
बिल्कुल मोइजुद्दीन, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। तो अब देखना ये होगा कि इस कार्यक्रम को लेकर BJP क्या कुछ कदम उठाती है। और अब जैसा कि बीते कल हमने देखा जिस तरीके से लाठीचार्ज की गई है तमाम कार्यकर्ताओं पर, तो आक्रोश और भी ज्यादा उग्र हो गया है और देखना होगा कि आज का ये कार्यक्रम कहां तक जाकर रुकता है।